हेलो गाईज अगर आप सभी लोग यहाँ पे जो है जूम एपलिकेशन पर आपको इस तरीगे से जो है प्रॉब्लम आते हैं जब आप जो है मिटिंग जोईन करते हैं ओके यहाँ पे लिगा रहता है connection valid please check your network connection and try again तो इस problem को आपको कैसे solve करना है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए मैं आपको बताता हूँ तो अगर आपके phone पर network नहीं रहता है guys या तो फिर आपके mobile का data जो है बंद रहता है तब आपको यह problem आती है तो सबसे पहले तो आप अपने mobile का data on है कि off है उसको चेक करिए और उसके बाद भी अगर आपको problem आती है तो हो सकता है guys अगर आपने कोई गलत meeting जोईन की हो जोगी उसका link जो है वो यहाँ पर सही ना हो तो फिर यह problem आपको आ सकती है okay तो इस problem को solve करने के लिए आपको सबसे पहले प्लेश्टोर में जाना है आपको और जूम application को आप सबसे पहले update कर लिजिए okay उसके बाद आपको settings को open कर लेना है और यहाँ पर आने के बाद आप आपको application पर जाना है उसके बाद यहाँ पर आपको manage application पर click करना है और यहाँ पर आपको इस तरीके से zoom लिखना है जैसे ही आप यहाँ पर zoom लिखेंगे तो आपके सामने zoom का application आएगा तो आप उसको open कर लिजिए open करने के बाद यहाँ पर आपको restrict data uses को option आएगा तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है यहां पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर यहां पे आपको वाइफाई और मुबैल डेटर को आपशन आएगा तो आप दोनों को इनेबल कर लिजी इस तरीगे से और रोके कर लिजी उसके बाद गाईज आपकी जो प्राब्लम है वो यहां पे तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए